खाना खाने का बेहतरीन वक्त नाश्ता जागने के बाद 20 मिनट के अंदर अंदर नाश्ता कर लें। सुबह 10 बजे के बाद नाश्ते में देर ना करें। ये देख लें कि आपके नाश्ते में प्रोटीन मौजूद हो। नाश्ते में अंडों का और दलिए का इस्तेमाल ज़रूर करें। लंच, कोशिश करें कि अपने नाश्ते और लंच के दरमियान चार घंटे का वक्फ़ा रखें। शाम चार बजे के बाद देर ना करें। रात का खाना, रात का खाना बेहतर है कि दोपहर के खाने के बाद चार घंटे का वक्फ़ा रखें। सोने से तीन घंटे पहले खाना खा लें। रात दस बजे के बाद खाना ना खाएं। चाय का एक कप इस्तेमाल करें, मगर एहतियात के साथ। चाय को खुराक के तौर पर नहीं, दुआ के तौर पर पिया करें। शायद मिजाज के एतबार से गर्म, खुश्क और पसीनावर है। सर्दी लग जाने की सूरत में इसे इस्तेमाल फ़ायदा देता है, मगर ज़्यादा इस्तेमाल सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह है। वज़न कम करने वाली चाय। बर्गे सदाब, अजवाइन के पत्ते, ग्रीन टी एक एक चम्मच दो गिलास पानी में डालकर इतना पकाएं कि एक गिलास रह जाए तो छान कर पी लें। सांस की बीमारी के लिए एक छोटी प्याज का रस और बड़ी इलायची को तवे पर भून कर इसके दाने निहार मुंह ले लें। सांस की बीमारी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बेसन की रोटी से शुगर का इलाज। शुगर के मरीज़ 10 दिन तक बेसन की रोटी खाएं, इससे शुगर बहुत ही जल्द कंट्रोल हो जाएगी। चेहरों पर दाने के निशान ख़त्म करने के लिए चेहरे पर निकलने वाले दानों के निशानात बाज़ औक़ात बाकी रह जाते हैं। इन निशानात से निजात के लिए रोगन ज़ैतून, रोगन कद्दू हम वज़न मिलाकर चेहरे पर लगाएं। इसका इस्तेमाल इस वक्त तक जारी रखें जब तक ये निशान मुकम्मल तौर पर ख़त्म ना हो जाएं। एक हफ्ते के अंदर जल्द फ़र्क पड़ना शुरू हो जाएगा। लाल बंद गोभी के फ़ायदे। जामनी रंग की बंद गोभी है, लेकिन लाल बंद गोभी कहलाती है। लाल बंद गोभी में विटामिन्स बहुत मिकदार में पाया जाता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स दिमागी बीमारी, कैंसर, अमराज कल्ब से निजात बचाती है। इसका इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। फ़ौरन बुखार ख़त्म करने का आसान तरीका। किसी भी किस्म का बुखार हो, सब्ज़ इलायची चंद दाने एक कप पानी में उबाल लें। जब आधा कप रह जाए तो इसमें चार चम्मच सुर्ख मिर्च मिर्च मिक्स करें और फिर मरीज़ को ये पानी पिला दें। इससे मरीज़ को बेहद पसीना आएगा, बुखार जल्द ख़त्म हो जाएगा, रंगत में निखार। टमाटर को काट कर चेहरे का मसाज करने से थोड़े ही दिनों में चेहरे की छाइयाँ कम पड़ जाती हैं और रंगत में निखार आना शुरू हो जाता है। ख़ाम तेल में पकी हुई सब्जियों के फ़ायदे। घी या कम तेल में पकी हुई सब्जियाँ, मुर्ग की कलेजी, मछली, दाल, बग़ैर तेल के सलाद, खीरा, टमाटर वगैरह को रोज़ाना इस्तेमाल करें, क्योंकि ये सब चीज़ें सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद हैं। दालचीनी से ब्लड प्रेशर का इलाज। दालचीनी ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने के अलावा मैदे में बैक्टीरिया की अफजाइश को रोकती है। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। नज़ला ज़ुकाम में मुब्तला अफराद के लिए टोटका, दूध वाली चाय की बजाय बग़ैर दूध वाली चाय पिएँ। इसमें शक्कर की जगह शहद और थोड़ा सा लीमू का रस शामिल करें, इसका इस्तेमाल करें। नज़ला ज़ुकाम से जल्द अफाका हो जाएगा। सेब के मुसलसल इस्तेमाल से खून साफ़ सुथरा हो जाता है, रुखसार लाल हो जाते हैं, चेहरे की रंगत गोरी हो जाती है। इसके बहुत से फ़ायदे हैं। कॉफ़ी पीने के फ़वाइद। कॉफ़ी पीने से ज़हनी दबाव कम हो जाता है, जिसकी वजह से आपका ज़हन फ्रेश हो जाता है। अगर नींद ना आ रही हो तो ये अमल करें। अगर आपको सोने में मुश्किल हो रही है तो एक मिनट के लिए तेज़ी से पलकें झपकें, इससे आपकी नींद अच्छी आएगी। जालों की सफाई का स्प्रे। बोतल लेकर इसमें नमक और पानी मिलाकर मिक्स करके बना लें, फिर इससे घर के कोनों पर स्प्रे करें जहां जाले लगे हों या लगते हों। ये तरीका ना सिर्फ जालों को साफ़ रखने के लिए मुफीद है, बल्कि लंबे अरसे तक जाले दोबारा नहीं लगेंगे। मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल। मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा स्किन को खूबसूरत बना देता है। ये बहुत अहम किस्म का टॉनिक है। हफ्ते में दो दफ़ा इसके इस्तेमाल से स्किन बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाती है। लीमू और पुदीने का रस मिलाकर पीने से हाजमा बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। लीमू का रस अदरक के साथ मिलाकर पीने से वज़न कम होगा। लकड़ी की कंघी इस्तेमाल करें। हमेशा लकड़ी की कंघी इस्तेमाल करने से ये फ़ायदा रहेगा कि कभी भी सर के बाल नहीं टूटेंगे।
कंघी खरीदने के बाद इसको थोड़ी देर सरसों के तेल में डिबो दें और बाद में इस्तेमाल करें। दही का पानी जिगर की सफाई। दही के ऊपर का पानी जिगर को धोता है। हर किस्म के हेपाटाइटिस का इलाज है। पाँच हफ्तों तक फजर और असर दो टाइम आधा गिलास पिएं, ज़बरदस्त टोटका है। बहुत अजीब लेकिन काम का है। पखाने में आने वाला खून। एक कप पानी में एक अंजीर असर के टाइम भिगो कर अगली सुबह फजर के टाइम खाएं और पानी पिएं तो पखाने से आने वाला खून बंद हो जाएगा। ज़ुकाम से बचने के लिए अगर किसी को ज़ुकाम हो जाए, दूसरे लोग ज़ुकाम के वायरस से बचना चाहें तो प्याज को चार हिस्सों में काट कर प्लेट में रख कर कमरे में रख दें।
ज़ुकाम से बचने के लिए अगर किसी को ज़ुकाम हो जाए, दूसरे लोग ज़ुकाम के वायरस से बचना चाहें तो प्याज को चार हिस्सों में काट कर प्लेट में रख कर कमरे में रख दें।
इस कमरे में बैठने वालों को ज़ुकाम नहीं होगा।
इस कमरे में बैठने वालों को ज़ुकाम नहीं होगा।
अगर मिर्च तेज़ हो जाए
तो एक प्याज ब्राउन करके अखबार पर फैला थोड़ी ही
तो एक प्याज ब्राउन करके अखबार पर फैला दें। थोड़ी ही देर में खस्ता हो जाएगा। हाथ से कुचल कर सालन में डाल दें। लीमू का रस डाल कर मिर्च भी कम की जा सकती है।
कम किया जा सकता है।
बहुत ही ज्यादा जबरदस्त टोटका है।
बहुत ही ज़बरदस्त टोटका है।
किचन में बारिश का पानी जरूर रखें।
किचन में बारिश का पानी ज़रूर रखें। बारिश के पानी में शिफा है।
बारिश के पानी से शिफा है। जब भी बारिश हो तो बारिश का पानी जमा कर लें।
जब भी बारिश हो तो बारिश का पानी जमा कर लें।
किचन में बोतल भर के रख दें। जब भी घी वगैरह से हाथ जल जाए तो फौरन इस जगह पर बारिश का पानी लगाएं।
तो छाले
छाले वगैरह नहीं बनेंगे।
ये
बहुत ही अच्छा टोटका है। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें।
अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो फ्रेंड्स चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।
अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफ़िज़।